सोशांत सिंग राजपुत की याद में शद्धा कपूर ने लिखा लंबा चौड़ा पोस्ट सोशल मीडिया पर जाहिर किया अपना दुख सोशान्त की याद में शदध कपूR ने घर में सजाई अपने और सोशान्त की तस्वीर फोटो शेर कर कहा यकीन नहीं हो पा रहा सोशान सिंग्राज पुद की खुद खुशी के बाद से ही सोशल मीडिया पर अलग लग तरहा की प्रकीरियाद देखने को मिल रही है सुशांत के निधन के पीछे डिप्रेशन माना जा रहा है सोशल मीडिया पर इससे जुड़े कई पोस्ट भी देखने को मिले हैं इसी बीच इस तरह की कई खबरे भी आ रहे हैं कि सुशांत के पास कई बड़ी फिल्मे थी लेकिन एक बड़े प्रेडियूसर से बहस के बाद अचानक ही सारे प्रोजेक्ट से उनका नाम हटा दिया गया जिसके चलते आक्टर काफी ज़्यादा परिशान चल रहे थे और उन्होंने ये कदम उठाया इसी बीच सुशांत के निधन पर कई बॉलिवोड सेलेब्रिटीस सोशल मीडिया पर शोख वेक्ट कर चुके हैं और ये सिलसला भी खत्म नहीं हुआ शरद्दा ने सुशांत के निधन पर अभी तक कोई भी सोशल मीडिया पर अपनी प्रक्रिया नहीं दी थी लेकिन सोशान सिंग राजपूत के अंतिम संसकार में पहुची थी ऐसे में अब श्रद्धा कपूर ने सोशन मीडिया पर सोशान की जाने पर दुख जाहिर किया है श्रद्धा ने अपने घर में अपनी और सोशान सिंग राजपूत की फोटो सजाई है जिसकी उन्होंने एक फोटो अपने इंस्टेग्राम पर भी शेयर की है इसी के साथ उन्होंने किताब की तस्वीर भी इंस्टेग्राम पर शेयर की है जो उन्हें सोशान सिंग राजपूत ने गिफ्ट की थी दोनों तस्वीरों को शेर करते हुए शद्दा कपूर ने एक लंबा पोस्ट भी लिखा है जिसमें उन्होंने सुर्षान सिंग के यूँ अचानक चले जाने पर दुख जाहिर किया है दरसल हाले में सुर्षान सिंग राजपूर और शद्दा कपूर फिल्म में एक साथ नजर आये थे जिसने ना सिर्फ वाक्स ओफिस पर धमाल मचाया था बलकि दर्शकों को भी ये फिल्म खूब पसंद आयी थी इसी बीच शद्दा कपूर और सुर्षान सिंग राजपूर के बीच अच्छी दोस्ती हो गई थी ऐसे में इस पोस्ट में शद्दा कपूर ने लिखा है जो कुछ भी हुआ है उसे सुईकार करने की कोशिश कर रही हूँ लेकिन ये मान पाना अभी भी बहुत मुश्किल है ये मेरे लिए एक बहुती बड़ा सुन्य है सुशान्त विनर्मता, बुद्धिमता, जीवन के बारे में जिग्यासा हर चीज में सुन्दरता देखना, अपनी ही धुन में नाचने लगना मैं हमीशा तुम्हें सेट पर देखने के लिए एकसाइटेड रहती थी सूचती थी कि हम आज क्या बातचीत करेंगे शद्धा ने अपने पोस्ट में आगे लिखा एक शांदार को एक्टर होने के साथ ही तुमने हमीशा अपना दिल अपने काम में लगाया तुम एक अद्भुद वेक्ती थे वो लोगों की परवा करता था और उन्हें खुश देखना चाहता था तुम्हारे साथ बिताया हर पल खुशियों से भरा हुआ रहा वो संगीत और कविता से प्यार करता था उसने मुझे अपने टेलिस्कोप से चांद भी दिखाया उस दौरान मैं इतनी खुश थी कि मैं इतने नस्दीक से चांद की खूपसूर्थी को देख सकती हूँ वो उस भगवान को शेयर करना चाहता था हमारे छिछोरे गैंग जब घर गए तो उसकी खूपसूर्थी को देख कर हैरान रह गए थे वो प्रकटी से बहुत प्यार करता था उन्होंने केलेस्डोपिक लेंस के जर्ये चीजों को देखा और वो अपने आसपास के सभी लोगों के साथ शेयर करना चाहा वो छोटी से छोटी चीजों पे भी खुश हो जाता था तुम हमेशा याद आओगे प्यारे शुष चमकते रहो खैड जिस तरह से शदा कपूर ने सोशान के लिए अपनी फिलिंग्स जाहिर की है इससे साफ साफ पता चलता है कि सोशान सिंग राजपूत एक नेक दरिया दली इंसान थे क्या सोशान सिंग राजपूत को इंसाफ मिल पाता है या नहीं ये तो आने वाले वक्त में ही पता चलेगा टेलेविजन के लेटिस्ट अपडेट्स औ चटपटी गॉसिप्स को जानने के लिए हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले